बिहार, पुलिस, इंडो-नेपाल बॉर्डर और सभी अंतराष्टी सीमाओं और अन सीमाओं पर लगातार चौकस पिछली बार हम लोगों ने विस्तर रूप से आपको बताये था किस देश के कितने नागरिक जिस खास नाम पर अपने चर्चा किये वो संभवता किसी अन्य राजी का मामला वो बिहार का मामला नहीं लगता पाकिस्तानी प्रेमिका शीमा हैदर का विवाद अब बिहार में भी कही न कहीं तूल पकड़ता नजर आ रहा है नमस्कार News for Nation देख रहे हैं आप मैं हूँ अनील पाकिस्तानी प्रेमी का सीमा हैदर और सचीन मौरिया का कनेक्शन लगतार देखा जा रहा है और सुर्खियों में बना हुआ है वहीं अगर बात करें तो इसमें जांच एजनसिया लगतार सीमा हैदर से पूछ ताच कर रही है वहीं अब बिहार के ADG मुख्याल है जितेंद सींग गंगवार से पत्रकारों के सवाल के जवाब देते हुए ADG मुख्याल है जितेंद सींग गंगवार ने बताया है कि भारत की सीमा इंडो नेपाल बौडर पर पैनी निगाह बिहार पुलिस और सीमा सुरक्षा बल के कि जा रही है वहीं अगर बात करें तो इस मामले पर क्या कुछ कह रहे हैं ADG मुख्याले जितेंद सींग गंगवार आइए सिधे सुनबाते हैं आपको बिहार पुलिस इंडो नेपाल बौडर और सभी अंतराष्टी सीमा और अन सीमा पर लगातार चौकस पिछली बार हम लोगों ने विश्टर रूप से आपको बताया था किस देश के कितने नागरिक है हमने राष्टरवार देश के कितने नागरिक किस आरोप में कब-कब प पूरा डिटेल हमने आपको आकड़ा दिया था और उसके आधहार पर लगातार हम लोग चौकस हैं लगातार कारवई की जा रहे हैं जैसा कि आप लोगों को पता है सीमा वर्ती छेत्रों में केंडरी पुलिस बल टैनात हैं और उनको भी पुलिसिंग का दाइत्र दिया गय उसके लावा बौडर के सीमा वर्ती ठानों सीमा वर्ती जीलों के पुलिस अधिशकों की नेपाल और भारत के जो सीमा वर्ती स्पी और डियम है," उनकी भी लगातार बैटके होती है पर्फेक्ट कॉरडिनेशन हम लोग बौडर पर लगातार कारवई करते हैं, जिस खास न पाकिस्तान से चल कर अपने चार बच्चों के साथ प्रेम प्रशंग में सचीन से मिलने दुबाई के रास्ते नेपाल पहुची थी और नेपाल से अवैद तरीके से भारत में इंट्री करती है और उसके बाद यूपी में सचीन के घर चली जाती है जिसकी जानकारी जाच हुई नजार आ रही है लगतार हमारी चोटी बड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए देखते रहें न्यूस परने सान